Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें आप देखेंगे दो सशक्त और बहादुर मुस्लिम महिलाओं को, जहां पे आप एक तरफ देखेंगे pakistan की मशहूर पत्रकार Arzoo Kazmi जी, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। और ये दोनों महिलाएं बात करेंगी हमारे देश में हो रहे चुनावों पर। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
सुबह से लेकर के अभी तक में मैं कंटिन्यू अपडेट में लगी हुई थी, कहाँ क्या हो रहा है, कहाँ क्या हो रहा है। सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लुंगी डांस हुआ है, सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लुंगी डांस हुआ है, सारी 6 की 6 पश्चिम बंगाल की कॉन्स्टिट्यूएंसी में हिजाब डांस हुआ है, सारी 6 की 6 कॉन्स्टिट्यूएंसी में मदरसा छाप डांस हुआ है। मतलब जानबूझ करके हिजाब वाली महिलाओं को आगे कर दिया गया है, जानबूझ करके लुंगी और जालीदार टोपी पहना करके आगे कर दिया गया है और सीधा बोल दिया जा रहा है कि देखिए भाई इस्लाम खतरे में नहीं आना चाहिए। अरे कैसे, तुमको अगर इस्लाम इतना प्यारा है तो तुम हिजाब के अंदर बोगस वोटर्स क्यों लेकर के आ रहे हो? तुम क्यों इस्लाम को बेच रहे हो? तुम क्यों इस्लाम के ऊपर कालिक मल रहे हो? ये अगर आज
लेकिन ये चीज़ तो है नहीं, ये चीज़ तो बिल्कुल इलेक्शन के टाइम पे भी चेक होती है और एग्जाम्स देने अगर कोई जा रहा है स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी तो वहां पर भी जो है वो चेहरा तो देखा जाएगा कि एग्जाम कौन दे रहा है। तो ये चीज़ तो मेरे ख्याल है नहीं होनी चाहिए इस तरह से। लेकिन मोदी जी ने जो है वो गर्ल्स के लिए या फीमेल्स के लिए भी बहुत काम किया है। वो भी मेरी आपसे बात हुई थी पहले भी। और आगे आपको लगता है कि जब नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी, जो कि मोदी जी की ही लगता है कि आएगी, तो कोई ऐसे पॉइंट्स आप समझती हैं कि आप उसको आगे बढ़ाएंगी और आपका ख्याल है कि उसके ऊपर काम होना चाहिए, चाहे वो किसी भी रिलीजन की फीमेल्स हो, लेकिन उनको कुछ आप समझती हैं अभी कोई चीजें रह गई हैं जो गवर्नमेंट नहीं कर पाई पहले?
अभी तो 4 जून के बाद हमारा फोकस सबसे ज्यादा आरजू जी रहेगा यूसीसी पर। यूसीसी इम्प्लीमेंटेशन करवाना, यूसीसी का अवेयरनेस करवाना, यूसीसी के फायदे हर एक बेटियों तक, माताओं तक, बहनों तक पहुंचवाना। दूसरा हमारा फोकस रहेगा वक्फ बोर्ड के चीथड़े उड़ाना। वक्फ बोर्ड में जितने भी 2 लाख करोड़ के ऊपर संपत्ति हो चुकी है, तो ये संपत्ति तो बाहर बाहर से या अरब से या pakistan से आई नहीं है, ये तो भारत की संपत्ति है। तो इसको जो इन्होंने दबोच करके रखा है और 1,65,000 करोड़ रुपया जो ये एनुअली रेवेन्यू उठा रहे हैं, ये पैसे जा कहाँ रहे हैं? क्योंकि मुसलमानों के बेहतरी के लिए तो ये पैसे लग नहीं रहे हैं। तो ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। The third target is कि एडुकेशन पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देना है, सबसे ज्यादा फोकस करना है। The fourth focus is हम लोगों का कि लव जिहाद जैसी चीजों को हम लोगों को बिल्कुल वैनिश करना है, इरेज करना है, खत्म कर देना है। The fifth focus is 4 जून के बाद हमारा रहेगा कि हमारे जितने भी सिविलाइजेशन, सभ्यता, संस्कार और जितने भी हमारे वीर योद्धा, फ्रीडम फाइटर जो रहे हैं, जिनको प्रोफेसर नूरुल हसन ने, अबू कलाम ने और 5 मुसलमान शिक्षा मंत्री ने कांग्रेस के जमाने में इरेज किया था, वैनिश किया था, उन सबको फिर से जुगाड़ना है, उन सबको री रिसर्च में डालना है, उन सबको बेहतर करना है। The sixth focus is कि इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी के वक्त में हमारे संविधान के साथ बहुत खिलवाड़ किया था और बहुत छेड़छाड़ किया था, जिसकी वजह से बहुत सारे ऐसे आरोपी होते हैं जो छूट जाते हैं, जिनको छूटना नहीं चाहिए। जैसे बलात्कारी आरोपी भी रेमिशन ग्राउंड पे छूटते हैं, अब चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो, मेरे को उससे मतलब नहीं है। अगर कोई बलात्कार कर रहा है तो उसको फास्ट ट्रैक कोर्ट के हिसाब से फांसी की सजा होनी चाहिए। अब जैसे जो यूएपीए एक्ट में बिहाइंड the bar जाता है, या कोई एंटी टेररिज्म एक्ट में बिहाइंड the bar जाता है, या हमारा एक्स्ट्रेडिशन का जो एक्ट है, तो बहुत सारे लोग देश से बाहर चले जाते हैं, कुछ भी यहाँ पर फसाद कर देते हैं, कुछ भी यहाँ पर टेररिज्म एक्टिविटीज कर देते हैं, उसके बाद बाहर चले जाते हैं, नहीं हम लोग अरेस्ट करके नहीं ला पाते हैं। तो इन सारे चीजों को और जो जो इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी के वक्त में संविधान के साथ छेड़छाड़ किया था, उसको हम लोग फिर से इम्प्लीमेंट करके, अमेंड करके बेटर करने की कोशिश करेंगे। The seventh thing is, सबसे महत्वपूर्ण और सबसे इंपॉर्टेंट, कि ये जितने भी एंटी नेशनल स्टेटमेंट्स निकलते हैं पॉलिटिशियंस के मुंह से या किसी एक्टिविस्ट के मुंह से, जैसे कन्हैया के मुंह से निकला था हिंदुस्तान तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, हिंदुस्तान तेरी खबर खुदेगी, तो कन्हैया जो अभी कांग्रेस का कैंडिडेट है दिल्ली से, तो ऐसे लोगों के ऊपर इमीडिएट कार्रवाई हो और उम्र कैद की सजा हो। जो एंटी नेशनल, जैसे ममता बनर्जी के लाडले मंत्री फरहाद हकीम ने कहा था कि कोलकाता तो मिनी pakistan है, this is anti national statement absolutely appropriately. तो ऐसे स्टेटमेंट्स को भी हम लोग बहुत इंपॉर्टेंस और वैल्यूएबल समझ रहे हैं। इसके ऊपर कार्रवाई अप्रोप्रिएटली होनी चाहिए और बेल के प्रावधान बहुत कम होने चाहिए।
बिल्कुल, लेकिन मुझे नाज़िया एक चीज़ और बताइए कि ज़ाहिर है कि आपका ताल्लुक भी जो है वो कोर्ट कचहरी से हर वक्त रहता है। बहुत से केसेस ऐसे हम देखते हैं pakistan में भी कि जिनको ऊपर छोटे-मोटे केसेस हैं, जुर्म जो है वो कह दिया गया है, कोई इल्ज़ाम लगा दिया गया है, लेकिन केस की सुनवाई नहीं हो रही, तो इसलिए सालों साल वो लोग जो है वो जेल में होते हैं और अगर सुनवाई हो जाए तो शायद 2 दिन में ही बाहर आ जाए। क्या भारत में भी ऐसा होता है कि केस सुनने में बहुत टाइम लग जाता है और कई लोग जो हैं वो छोटे-मोटे जुर्म में या इल्ज़ाम में किसी किस्म की एलिगेशन लगी हुई है, उसके वजह से सालों साल जेल में होते हैं और उनकी कोर्ट जो है उनकी बारी नहीं आती उस केस की?
नहीं, ऐसा होता है और गाहे बगाहे कई बार चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने भी इस बारे में बात की है, कई बार कई ऑनरेबल कोर्ट ने इस बारे में बात की है और कई बार पार्लियामेंट के अंदर अमित शाह जी ने भी इस पर चिंता जताई है और खुले लफ्जों में जताई है। देखिए, जो फैक्ट है वो फैक्ट है। तो इस वजह से भी हमारे विंटर सेशन में जब अमित शाह जी नए बिल को प्रेजेंट कर रहे थे, प्लेस्ड कर रहे थे, तो उन्होंने नए नए कानून को बहुत बेहतरीन तरीके से बताया था। उन्होंने केसेस को बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक किया है, बहुत ज्यादा उन्होंने डिजिटल किया है। अब जैसे मर्डर केस होता है तो वहां पर इन्वेस्टिगेशन करने में ही बहुत समय लग जाता है, केस डायरी पहुंचने में ही बहुत समय लग जाता है, चार्जशीट पहुंचने में ही बहुत समय लग जाता है। तो अब सारी चीजें अगर डिजिटल तरीके से, इलेक्ट्रॉनिक तरीके से, वीडियोग्राफी के माध्यम से होगी तो प्लेस ऑफ इंसिडेंट और प्लेस ऑफ एक्योरेंस पे बार बार जाने की जरूरत नहीं है। आप वो वीडियो चलाइए और अपने सारे इन्वेस्टिगेशन आप बैठे बैठे करिए और एकदम 90 डेज में आपको चार्जशीट सबमिट कर देना है। तो ऐसी चीजें हो रही हैं। साथ साथ जो जजेस की कमी है, साथ साथ जो एआरओ की कमी है, साथ साथ जो पीपी पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कमी है, उस पर भी अमित शाह जी ने बहुत चिंता बताई थी और पार्लियामेंट के अंदर बताई थी और उसको भी बहुत खूबसूरत तरीके से ठीक करने की कोशिश की जा रही है। और मुझे लगता है कि जुलाई अगस्त तक में मतलब 60-70% जो कोर्ट के का मामला है वो दुरुस्त होता हुआ नजर आने लगेगा भारत के अंदर।
क्योंकि डेट्स बहुत ज़्यादा दी जाती है ना, वो सनी देओल जी का नहीं है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तो वही अभी तक वही हम देखते हैं कि pakistan में भी ऐसे ही चल रहा है।
नहीं, मैं आपको बता देती हूँ।
सजा अगर सुना भी दी गई है कई मुजरिमों को मर्डर केसेस में, हमारे यहाँ भी 2-3 केसेस हुए थे, तो वो उनको जो है अभी तक वो प्रॉपर जो एक पनिशमेंट है जो अनाउंस की गई है वो दी नहीं गई है। वो कह रहे हैं आज सुनवाई हो रही है, फिर वो अपील दायर कर देते हैं, फिर कुछ हो जाता है, जबकि सबने साफ साफ देखा है कि उनका जुर्म है, वो मान भी चुके हैं, फिर भी सजा नहीं होती। क्या होता है इस तरह भारत में भी?
देखिए, स्टेट जिस जिस स्टेट में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है, देखिए प्राय मैं हर सारे कोर्ट में जाती हूँ और सर्वोच्च न्यायपालिका the honourable supreme court of India में भी जाती हूँ, और मैंने अपनी आंखों से देखा है कि पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस की सरकार है और यहाँ पर नासिर खान जैसे प्राइम एक्यूज्ड बलात्कारी को रिमिशन ग्राउंड पे छोड़ दिया गया।
हम्म। हम्म।
कामदोनी का जो बलात्कार मुसलमानों ने किया था, मुसलमान छूट जाते हैं, हिंदू अंदर ही रह जाते हैं। तो ये जो एंटी हिंदू कोर्ट के अंदर भी चल रहा है, इसको भी संभालने और इसको भी ठीक करने की जरूरत है। आपने मर्डर केस की बात कही है या केस पर तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख की जो बात कही है, हमारे यहाँ इन चीजों को बहुत खूबसूरत तरीके से देखा जाता है। जैसे बहुत ज्यादा केस लेंदी जा रहा है तो हम हाई कोर्ट से ट्रायल स्पीडी करके स्पीडी ट्रायल का एक ऑर्डर लेकर के आते हैं जो हम लोअर कोर्ट को सबमिट करते हैं, फिर वो मैटर फास्ट ट्रैक कोर्ट में चला जाता है, उसका बेंच चेंज हो जाता है और हाई कोर्ट की तरफ से एक शेड्यूल दिया जाता है कि आप इस मैटर को 6 महीने में खत्म कीजिए, आपको इस मैटर को 1 साल में ही खत्म करना पड़ेगा, आपको इस मैटर को 3 महीने में ही खत्म करना पड़ेगा। तो बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं, बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जिसके तहत हम हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर ला करके लोअर कोर्ट में जो तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख होता है, उसको हम कंट्रोल करके, उसको हम ठीक कर करके, हम उसको बेटर तरीके से और एक सुटेबल टाइम पर उसको हम जजमेंट के तौर पर लेकर के आते हैं। और ये तो मैं भी करती हूँ, कई केसेस में करती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई व्यक्ति 2 साल 3 साल से अपने इंसाफ के लिए चप्पल घिस रहा है, एक लॉन्ग लीगल बैटल फाइट कर रहा है, तो वो बाद में पिस्ड ऑफ होता है, वो बाद में इरिटेट होना स्टार्ट हो जाता है। तो it's better कि उसको क्विक रिलीफ दिया जाए, क्योंकि हमें कोट अनकोट बोलते हैं ना कि justice delay means justice denied, quote unquote हम कहते हैं।
exactly, बिल्कुल। हम्म। जी।
तो मुझे ये चीज हमेशा रहता है और मेरे चैम्बर से, मेरे फर्म से कि कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसको मैंने 3 साल 4 साल के अंदर न्याय उसके हाथ में ले जा करके ना दिया हो। मैं ये करती हूँ। थोड़ा पैसा ज्यादा लग जाता है, थोड़ा थोड़ा दौड़ना ज्यादा पड़ जाता है, थोड़ी मेहनत ज्यादा हो जाती है, क्योंकि एक तरफ लोअर कोर्ट में या जज कोर्ट में या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल रहा होता है मैटर, उसके बाद फिर हमको वो पूरी फाइल इकट्ठा कर करके हाई कोर्ट ले जानी पड़ती है, वहां से हमें स्पीडी ट्रायल करना पड़ता है, फिर वहां पर उसको ला करके दूसरा बेंच चेंज करवाना पड़ता है। बट ये हैरेसमेंट I agreed, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन सामने वाला जो इंसाफ के लिए दौड़ रहा है उसको जल्दी इंसाफ मिलना ये बहुत बहुत खूबसूरत एहसास होता है।
हम्म। बिल्कुल। बहुत ज़रूरी ऐसा होना चाहिए। हमारे यहाँ तो कई लोगों को इंसाफ तब मिला जब उनको जो है यानी उनके फांसी के बाद उन्हें कहा गया कि बेकसूर थे। इस किस्म के केसेस भी हुए हमारे यहाँ, जो कि यकीनन नहीं होने चाहिए। Thank you so much Nazia कि आज आपने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you.
Thank you. Vande Mataram, Bharat Mata.
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और नाज़िया इलाही खान जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा नाज़िया खान जी ने ना सिर्फ बात की हमारे देश में हो रहे चुनावों पर बात की प्रधानमंत्री मोदी जी पर, और खासकर ये भी बताया कि अगर तीसरी बार मोदी जी चुन के आते हैं, यानी कि बीजेपी की सरकार दोबारा बनती है, तो बीजेपी देश में क्या क्या बड़े काम करने वाले और क्या नए कानून लागू होंगे और क्या बदलाव होंगे। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।